Mussoorie traders and welfare association के अध्यक्ष रजत अग्रवाल ने मसूरी नगरपालिका प्रशासन पर स्वच्छता के नाम पर बड़ा घोटाले का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि दो हज़ार नौ में मसूरी नगरपालिका द्वारा कोलूखेत पर इको टैक्स बैरियर लगाकर लोगों को इको टैक्स वसूला जाना शुरू किया गया था। वो टैक्स का पैसा मसूरी की स्वच्छता और कूड़ा प्रबंधन के लिए इस्तेमाल किया जाना था, मगर पैसा कूड़ा प्रबंधन की जगह अन्य कामों पर लगाया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि वर्तमान में पालिका का इको टैक्स से दो करोड़ दस लाख रुपए आ रहा है। ऐसे में पालिका द्वारा उन पैसों का क्या किया जा रहा है, इसका कोई ठोस हिसाब किताब उनके पास नहीं है। वो मसूरी नगर पालिका द्वारा मसूरी में स्वच्छता और कूड़ा प्रबंधन के कामों के लिए दो संस्था पूर्व में और वर्तमान में एक संस्था के माध्यम से करवाया जा रहा है। उन्होंने बताया है कि हिमालयन इंस्टीट्यूट के माध्यम से मसूरी में प्रबंधन किया जाना है। इसके लिए नगरपालिका द्वारा उनतीस कर्मचारियों की नियुक्ति की गई है, मगर कर्मचारी कहाँ हैं किसी को कुछ पता ही नहीं है। इसके साथ ही उन्होंने क्या कुछ कहा है, सुनिए।
एक ये सफल बैठक रही। हमारे द्वारा कई मुद्दे उठाए गए। सर्वप्रथम हमने कहा कि जब इकोफी द्वारा इकोफी बैरियर द्वारा दो करोड़ चालीस लाख रुपए नगर पालिका द्वारा इकट्ठे किए जाते हैं तो उसका इस्तेमाल कहाँ होता है। दो हज़ार नौ दो हज़ार दस की बोर्ड में ये तय पाया गया था कि इको फी लगेगी, हर पर्यटक को इको फी में पैसा देना पड़ेगा और ये इको फी का पैसा नगर पालिका मसूरी क्षेत्र में कूड़ा प्रबंधन में लगेगा, साफ सफाई में लगेगा, स्वच्छता में लगेगा। पर आज इस पूरे पैसे का दुरुपयोग हो रहा है। नगर पालिका में पैसा किसी भी सीमा में नहीं लगता और और कूड़ा प्रबंधन को छोड़ और बाकी कार्यों में लगता है। हमारे द्वारा ये भी आवाज़ उठाई गई कि किस प्रकार से डस्टबिन की कमी पूरे शहर में है, किस प्रकार से झड़ी पानी फॉल में, भट्टा फॉल में गंदगी पसर रखी है और नगर पालिका के जो हमारे आला अधिकारी हैं वो उस तरफ ध्यान नहीं दे रहे। हमने ये भी गौर कराया कि जो कीन की गाड़ियां हैं, कीन की जो कार्रवाई है उसको सुचारू रूप देने के लिए कीन और हिलदाई संस्था को एकजुट होकर सही पटल पर काम करना थी। तो हमें जिसका ज्ञान नहीं था, हिमालय स्टडीज नामक एक संस्था, एक प्रोजेक्ट आज हमें पता चला जिसमें उनतीस कर्मचारी नगर पालिका द्वारा रखे गए हैं। हमने जब सूची मांगी तो सूची उन पर उपलब्ध नहीं थी। उनतीस कर्मचारियों में से आठ कर्मचारी नगर पालिका बोर्ड रूम इस मीटिंग में पाए गए। हम कोई अधिकारी नहीं पूछने के, लेकिन जनता होने के नाते नगर पालिका द्वारा जो भी पैसा खर्च किया जा रहा है उसका सही हिसाब किताब देना हमारा कर्तव्य है। हम एक जागरूक नागरिक हैं और हमने खुली चेतावनी दे दिया नगर पालिका को कि अगर नगर पालिका में एक रुपए का भी भ्रष्टाचार स्वच्छता के नाम पर पाया गया तो बड़ा आंदोलन खड़ा कर। प्रतिशत गोलमाल इकोफी बैरियर लगने के समय से शुरू हो गया था। आज इस इकोफी के समस्त पैसे का दुरुपयोग हो रहा है। तीन संस्था को कितने रुपए दिए जा रहे हैं, हिलदारी को क्या हो रहा है, हिमालय स्टडीज प्रोजेक्ट क्या है, ये सब एक गोलमाल स्थिति है जिसकी पारदर्शिता अत्यंत जरूरी है और नगर पालिका के आला अधिकारी, ऐसे अधिशासी अधिकारी को इस पर जवाब तलब होना चाहिए।